एक लड़की को लगता है कि उसका boyfriend अब उसमें इतना interested नहीं है अपने boyfriend के लिए वो plastic surgery करवा लेती है अपनी identity खोने के बाद क्या होता है यह आज के movie का परिमाईस है यह एक thoughtful movie है और हमें एक message भी दे कर जाती है अगर movie में आपको कुछ समझ में नहीं आता तो last में मैं पूरा समझाने वाला हूँ तो last टक इस वीडियो को जरूर देखेगा तो चले शुरू करते है movie स्टार्ट होती है और plastic surgery के इसी करवाई जाती है यह हमें दिखता है इसके बाद एक और plastic surgery करवा के hospital से बाहर आती है एक लटकी से टकरा जाती है इस औरट के पास उसका नया चेहरा किस तरह से होने वाला है इसकी photograph होती है यह लटकी जब इस औरट से टकराती है तो इसकी photograph तूट जाती है यह लटकी बहुत ही sorry होती है और कहती है ये लड़की बहुत ही sorry होती है कहती है कि मैं इस frame को सहीद से करवा कराऊंगी ये वही उस औरत को रुकने के लिए बोलती है पर ये औरत वहाँ रुकना नहीं चाहती जैसी लड़की turn होती है तो ये औरत वहाँ से निकल जाती है अब ये जो लड़की थी कि हमारे main character है इसका नाम है सीही सीही ये photograph और frame लेती है और अपने boyfriend के साथ एक cafe में मिलने वाली होती है जब वे cafe में अंदर आकर देखती है तो उसका boyfriend waiter को देख रहा होता है इसके boyfriend का नाम जीवू होता है सीही जब notice करती है कि वो waiter को देख रहा था तो ये बहत ही चीट जाती है सीही उससे पुछती है 2 साल हो चुके है कि क्या तुम मुझे से bore हो चुके हो जीवू कहिता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है सीही बोलती है कि तुमारा dog था तुम उससे भी bore हो चुके थे सीवू कहिता है कि dog और person में एक difference होता है मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ने वाला C यह मानने रही होती जब वेटर उनसे पुछने के लिए आती है कि उन्हें क्या order करना है तो C उस पर भी चीड़ जाती है Jee करता है कि तुम्हें इस तरह से भी ही वो नहीं करना चाहिए C यही अभी भी उस पर चीड़ी ही गए होती है जब यह सब चल रहा होता है तो Jeeo ने जहाँ कार पार्क की होती है वहाँ कुछ लड़किया उस कार को टकरा देती है वो Jeeo को call करती है C इन लड़कियों को देख रही होती है यह लड़किया Jeeo को उनका number देती है और Jeeo भी अपना number उने देता है C ही इस पर भी चिड़ जाती है वो कहीती है उनको क्या जरूरत थी उनका number तुम्हें देने की Jeeo कहीती है कि कोई problem आया कुछ हुआ तो मैं उनको call कर सकता हूँ Ceeo कहीती है कि तुम्हें सिर्फ उन्हें बदाना चाहिए था कि insurance यह सब देख लेगा तुम्हें उनसे contact करने कोई भी जरूरत नहीं है Ceeo बहुत ही जिड़ जाती है और उन लड़कियों के पास जाती है उन लड़कियों से वो जगड़ने लग जाती है यह उन्हें को जब भरा भरा कहती है और लड़किया भी उसे गालिया देती है इसके बाद Ceeo के घर पर आजाती है Ceeo भी घर आने के बाद उसे गले लगाता है Ceeo से कहती है कि एक ही face बार बार देखना कि तुम्हें पोर हो गया है Ceeo अभी भी उसे मना करता है इसा कुछ भी नहीं है इसा इस वह अशूर करता है इसके बाद यह दोनों एक दूसरे के साथ इंटिमेट होना चाहते है Ceeo बहुत ही ठक गया आता है तो इस इसे कुछ करने पा रहा था Ceeo से कहती है कि रेस्टान में तुम्हें वो लटकी पसन आई थी उसे तुम इमेजिन करो इसके बाद यह तोनों इंटिमेट हो चुक है यह हमें दिखता है थोड़ी दर बाद जब यह बेड में होते है तो Ceeo से पूछती है क्या तुम उसे इमेजिन कर रहे थे जो कहता है कि तुमने ही तो कहा था Ceeo इस पर बहुत ही चिट जाती है इसे अब मालूम हो जाता है कि वो उससे बोर हो चुका है दुसरे दिन जीवो अपना अपना काम कर रहा होता है वो जब अपने डेस्क पे Cee की फोटो देखता है तो उसे उसकी याद आती है वो जब उसे कॉल लगाता है तो ये नंबर सर्विस में नहीं होता ये परेशान हो जाता है और Cee की अपार्मेंट पर आ जाता है वो आने के बाद उसे पता चलता है कि वो वहाँ से मूव कर चुकी है Cee जहाँ काम करती थी उसके कोवर्कर की पास भी हो जाता है इस कोवर्कर को पुछता है पर इसे पता ही नहीं होता कि उसने कवी मूवीन किया था अब हमें Cee एक अलग अपार्मेंट में दिखती है अपनी जो सब फोटो जोती है यह सब कुछ वो जला देती है कुछ मैगजिन से ब्यूटिफुल लेडिकियों की फोटो जो निकालती है और उसे वो एक नया फेस बनाती है यह फेस अब उसे चाही होता है यह प्लास्टिक सर्जरी के हो होस्पिटल में आती है डॉक्टर से जब बात करती है तो डॉक्टर से कहता है कि मैं तुम्हें प्रिटी नहीं मना सकता है मैं सिर्फ तुम्हें डिफरंट मना सकता हूँ और यही सीही को चाही होता है डॉक्टर से बुचता है क्या तुम तुमारे चेरे से टायट हो चुकी हो सिही कही थी कि प्लीज ये कर दो डॉक्टर फिर सिही को डराने के लिए प्लास्टिक सर्जरी की प्रोसेजर किस तरह से होती है ये उसे दिखाता है डॉक्टर सिही से कहता है एक बार तुमने प्लास्टिक सरजरी कर ली तो फिर से तुम अपना ओरिजिनल फेस नहीं पास सकोगी सीही जब ये प्रोसेजर देखती है तो रोने लग जाती है पर इसे अभी भी ये सब करना ही होता है डारेक्ली सीही का ओपरेशन हो चुका है ये हमें दिखता है सीही को अब रिकवर करने के लिए 6 मैंने लगने वाले है ये जो प्रोसेस है ये बहुत ही पेनफुल होने वाली है इसे हमेशा अपना फेस कवर करकर रखना होता है डीउ के फ्रेंड्स को जब पता चलता है कि सीही उसे छोड़कर चली गए है तो उसके फ्रेंड उसके लिए एक डेट लाते है और ये सब पार्टी के लिए आते है ये उसे समझाते है कि अब तुम्हें मुवान करना चाहिए सीउ कहता है कि हम 2 साल तक एक साथ थे ये उसे इतनी जल्दी भूलने ही सकता उसका फ्रेंड बोलता है क्या तुम उसे बोर्ने हो गए थे सीउ को इस तरह से नहीं लगता सीउ के लिए उसके फ्रेंड ने जो डेट लाई होती है ये डेट और सीउ ये दोनों बहुत ही बाते करते है ये लड़के फिर सीउ से पुछती है ये कही हमें चलना चाहिए हमें बाते करने चाहिए ये उसे इंडारेक्ली मोटल पर लेकर जाना चाती है ये दोनों जब मोटल पर जाते है और इंटिमेट होने वाले होते है तब ही कोई पत्थर से उनका शीचा तोड़ देता है इस model का manager आता है और इने बहुत डाटता है इन दोनों को यहाँ से वो बहुत निकाल देता है नेक्स दिन जीव जब hang over होकर उठता है तब उसे उसकी friend का call आता है यह जो friend है एक college की उसकी friend है यह एक बड़ी से photographer बन चुकी है जीव को भी photograph निकालना अचा लगता है इन दोनों में बहुत सारी चीज़े common होती है यह इस town में नहीं रहती आज exhibition है तो जीव से हो मिलना चाती है exhibition में एक दूसरे से हो मिलते है और dinner करने के लिए अच्छे से restaurant में आ जाते है यहाँ और वो अपनी पुरानी बातों के बारे में बात करते है जीव की friend अब serious हो जाती है वो कहती है कि जब हम एक दूसरे से मिले थे तब हम दोनों engaged थे अब यह दोनों single है तो एक दूसरे के साथ ही हो सकते है इन्हें पहली बार में भी attraction हो चुका था यह फिर जीव को kiss करती है और कहती है कि मैं ladies room जाकर आती हो जीव बाहर उसका wait करता है जब यह ladies room में जाती है तो वहाँ कोई होता है इस movie में हमें दिखाया नहीं गया है कि वहाँ कोन था पर यह see ही होती है next आने माले कुछ scenes में हमें पता चलेगा जीव जब अपने friend का बाहर इंतजार कर रहा हता है तो वह वहाँ आती है और उसे मना कर देती है तो कहती है कि अब मैं तुमारे साथ नहीं आ सकती है जीव insist करता है मुझे कम से कम तुमारे घर तो छोड़ने दो जब वो इसे घर छोडने के लिए आता है कि वो सीही से ही मिली थी सीही जीव से इतना प्यार करती है कि उसने उसके लिए प्रैस्टिक सरजरी कर लिए है ये जीव की friend को पता है जीव की friend इसले ही जीव से अब कोई भी सम्मन नहीं रखना जाती दूसरे दिन जीव शीप में होता है वहाँ पर वो एक लड़की को देखता है ये हमारी सीही ही है पर उसने अपना face cover कर लिया है जीव उसे live देना चाता है पर उसे देती नहीं जीव यहाँ से directly एक sculpture park में आ जाता है ये जो park है ये समुन नर के पास ही होता है जीव और सीही ने यहाँ बहुत सारी images ली थी इस park में भी सीही ही आती है वो उसकी photo लेना चाता है इस बेचारे को पता ही नहीं है ये सीही ही है अब next day में हम देखता है कि जीव और उसके friend एक plane date के लिए आयो होते है ये एक cafe होता है जिसमें वो अलग-अलग boat शोड़ देते है इस पर उनका नाम होता है लड़किया भी अपने नाम लिखती है और लड़की भी अपना नाम लेते है जिसके पास opposite boat चली गई तो ये लड़की लड़किया ये दोनों एक दूसरे को date करते है जिवो को यहाँ एक लड़की पसना आती है पर उसकी boat उसके पास आती है नहीं एक अलगी लड़की के साथ उससे date करना पड़ता है ये लड़की समझ जाती है कि जिवो उसमें interested नहीं है जिवो उससे ज़्यादा formal हो रहा होता है तो accept नहीं करती है ये थी है कि चलो हम shooting करने के लिए जाते है ये तो मज़ा हो सकता है ये लड़की और जिवो जब shooting करने के लिए जाते है तो जिवो को ये करने में मज़ा आता है वो इस लड़की से फिर से मिलना चाता है ये दोनों जब बाहर आते है तो जियू से कहता है तुम जब ये शुटिंग कर रहे थी तुम बहुत ही confident और beautiful लग रहे थी लड़की कहती है कि ये states के लिए बहुत ही अच्छा होता है इसके बाद ये दोनों एक दूसरे के opposite पीट करते है और लड़की कहती है कि अगर हम मुड़े तो हम फिर से date करेंगे अगर हम चलते चलेगे तो हम एक दूसरे में interested नहीं है यह हम समझ लेंगे जियू को उसे date करना होता है पर लड़की मुड़ थी नहीं इस लड़की के आखों में आसो है यानि के sacrifice कर रही है यहाँ भी सीही उसे मिली है यहाँ पहता चलता है रात में जियू का फ्रेंड उसे call करता है वो कहता है कि मेरी जो date थी वो तुम्हें बहुत ही interested थी मैंने तुम्हारा number उसे दे दिया है जियू को भी वो पसंद थी इसलिए उसका wait करता है पर कभी भी उस लड़की का call ही नहीं आता next scene में हमें दिखता है कि जियू को जो cafe पसंद आता है वहाँ वो आ जाता है जिस waiter को movie के first में वो देख रहा था वो waiter अब यहाँ नहीं है यहाँ पर एक नहीं लड़की काम कर रही है एक आगस पर I love you I love you लिक रही होती है यानि कि यह CEE है अब 6 मैंने गुजर चुके है तो अब यह नवे face में है यह जियू के पास जाती है और उसे smile देती है जब वो उसे coffee गिर जाती है नेक सिन में फिर से जियू जब ship पर होता है तो यह फिर से इस वेटरे से मिलता है यानि CEE से एक बार मिल जाता है CEE birds को खाना दे रहे होती है जियू भी इसे पैचानता है यह दोनों birds को खाना देते हैं यह दोना sculpture park में है जियू से लिफ देता है इन दोनों को इस spot पसन होता है जब यह दोनों वहाँ बेटे होते ह तो C.E. जिउओ के साथ picture भी लेती है C.E. जिउओ से कहती है कि क्या तुमारी girlfriend है जिउओ कहता है कि वो 6 मैने हो चुके है वो मुझे छोड़कर चली गई है C.E. कहती है कि क्या तुम अभी भी उसका वेट करे हो कहता है कि कभी-कभी मैं करता हूँ पर कभी नहीं भी करता, वो कभी-कभी उसे बहुत मिस करता है जब फेश से शिप से जा रहे होते है तो एक दूसरे को किस कर लेते है C मने जो लेटर जिए लिखा होता है तो एक छोटी लड़की से वो जिएज़ों को दे दी थी है जियू जब ये लिटर लिखता है तो ये C का लिटर है ये देखकर वो बहुत ही डिस्टब हो जाता है जियू वेटर को पैचार नहीं पाता उसे लगता है कि ये C है ही नहीं जब वेटर उसके पास आती है तो उसे उसका नाम पुझता है यह अपना नाम भी CE बता दी है पर फिर भी इस पर बिलियू नहीं करता जो लेटर जीव काया था इस पर CE अपना नाम लिखती है जीव से मना कर देता है वो कहता है कि मेरे गल्फरेंड का है तुम इस पर कुछ भी लिखने हैं सकते जीव इस लेटर को बहुत इसमाल कर रखना चाहता है CE जब लेटर पर लिख रही होती है तो SM हैंडरेटिंग होती है पर फिर भी ये नोटिस नहीं करता जीव सीव पर जिट गयाता है CE के थी है कि अभी भी अगर तुम अपनी गल्फरेंड से प्यार करते हो तो कल का क्या था कल तुमने मुझे क्यों कीस किया था ये इससे जगर कर वहां से चली जाती है जीव को बुरा लगता है इस रेस्टराण के ओनर से वो CE का नंबर लेता है उसे हो कॉल करता है या वो फिर से मिलना चाता है CE उसे बोलती है कि वो उसे स्टेशन पर मिलेगी जब उसे मिलती है तो उसके पीछे उसे भगाती है उसका मजा लेना चाती है इसके बाद ये दोनों जीव के अपर्मेंट पर आ जाते है जीव उसके लिए बहुत सारा खाना कूप करता है तो CE कहती है कि दो मा के ले रहते हो फिर भी इतनी क्लीन अपर्मेंट जीव कहता है कि मुझे लिए पसन है जीव बोलता है कि अगर तुमारी अपर्मेंट ठीक नहीं होगी तो मैं तुमारे लिए साफ कर सकता हो ये दोनों डिनर करने के बाद जब बेड़ पर बैठे होए होती है तो जीव इसके साथ इंटिमेंट होने वाला होता है पर ये पहले CE का लेटर देखता है CE फिर वहाँ से निकल जाती है दूसरे दिन जब जीव से के अपर्मेंट साफ करने के लिए आता है तो एक दूसरे से बहुत बाते करते है CE की जो पुरानी फोटोग्राफ थी ये उसे मिलती है ये वो देखने वाला होता है तो भी CE इससे चीन लेती है चीन कर वो उसे चुपा देती है और इसके बाद दोनों इंटिमेंट हो जाते है CE जीवो से पूछती है क्या तुम अपनी गल्फेंट को भी भुला पाओगे ये जीवो के लिए आसान नहीं होता CE को अब बहुत ही पज़ता होता है वो अपने आप से कहती है यह ही उसे चाहिए था अलग फेस वो चाहती थी पर अब जीवो उससे बैर नहीं करता वो अभी भी उसकी पुराने फेस से ही बैर करता है CE एक जीवो को लेटर लीती है इस लेटर पढ़कर जीवो को लगता है कि उसकी गल्फेंट यानि कि जो पहली वाले CE थी ये उसे मिलना जाती है वो अपनी पुराने वाली CE से मिलने से पहले अब जो करंड CE है इससे ब्रेक अप कर लेता है ये अभी की CE इस पर बहुत ही चिट जाती है कहीती है क्या में सिर्फ टाइम पस थी जीवो कहता है कि मैं एक सहारा डून रहा था CE कहती कि क्या में सिर्फ एक सहारा ही थी इससे जादा में कुछ नहीं थी इससे वो मारने लग जाती है बहुत ही तमाचा खड़ा करती है इसके बाद जीवो अपनी पुरानी CE से मिलने के लिए आता है जब वो कैवे में बैठता है तो CE का जो पुराने फेस था इसको उसने कट ओफ करकर अपने फेस पर लगाय हुआता है जो सब कुछ था हिए अब जीवो को पता जल जाता है उसे बहुत ही बुरा लगता है वो कहता है कि तुम पागल हो तुम ऐसा कैसे कर सकती हो C.E. कहती कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ इसी वज़े से मैंने ये सब किया था J.E. अपरोने लग जाता है J.E. कहता है कि तुम पागल हो मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता इस कैफे में बहुत ही लौड बात करे होते है तो एक कस्टमर को इन से परिशानी हो जाती है J.E. को बहुत ही गुसा आया होता है तो एक कस्टमर और J.E. ये तोनों एक दूसरे से बहुत फाइट करते है C.E. को अब बहुत ही बुरा लगता है वो अपना मास्ट लेकर डॉक्टर के पास आती है इसे उसका मास्क दे देती है C.E. जब वहाँ से चली जाती है तो J.E. भी थोड़े टाइम में वहाँ आ जाता है J.E. डॉक्टर के पास C.E. का मास्क देखता है J.E. उसे बुचता है कि क्या तुम उसे जानते थे J.E. फिर उसे डिनर के लिए बाहर लेकर जाना चाता है यह डॉक्टर से बोलता है कि वह ऐसा कैसे कर सकती है उसे क्या करना है उसे पता नहीं होता यह डॉक्टर पर भी चिडगा होता है डॉक्टर इसे बहुत मारता है जिवो फिर डॉक्टर से कहता है कि प्लीज मुझे मदद करो थोड़े दिन बाद S.E. को डॉक्टर को कॉल आता है जिवो डिसाइड करता है कि उसे भी प्लैस्टिक सर्जरी करनी है यह सर्जरी करते वाग उसके जो फोटोस होती है यह डॉक्टर S.E. को दिखाता है यही बताने के लिए डॉक्टर ने उसे बुलवाया था S.E. देखका रोने लग जाती है उसे बहुत पच्टा होता है S.E. जब घर जा रहे होती है तो मास्क में उसे एक आदमी दिखता है उसे लगता है कि जीवो ही है तो उसके पीची-पीची हो जाती है इसके पास कैमेरा भी होता है और जीवो को भी फोटो निकालना अच्छा लगता था तो इसे लगता है कि यह वह ही है यह उसके साथ लेक पर आ जाती है इसको लगता है कि S.E. उसमें इंटरस्टेड है तो यह कहता है यह पाच मेहने बाद मुझसे मिलने के लिए आओ तब मुझे तुम सही से देख से होगी सिही सकल्प्षक पाग में जाती है और अब बहुत ही जीवो को मिस करती है अब हम देखते हैं कि पाच मेहने गुजर चुके है और सिही जीवो को ढूंदी रहती है जब वो पाग में जाती है तो उसे एक लड़का दिखता है उसे ही देख रहा होता है तो इसे लगता है कि वो जीवो ही है इसे हो बाते करती है और उसका हाथ हाथों में लेती है जब हो जीवों के साथ होती थी तब उसका हाथ उसके हाथों में लेती थी उसे कहती थी कि हम दोनों के हाथ एक दूसरे के लिए perfect fit है यही वो चेक कर रही होती है जब इस लड़के का हाथ वो अपने हाथों में लेती है तो ये फीट नहीं होता हो वहाँ से चलि जाती है S.E. जब अपने अपारمنच में होती है तो वह एक आदमी आता है S.E. उसे देखती है तो ये कहता है कि मैं रोंग अपारمنच में आ चुका हूं थोड़ी दिर माद ये फिर से वापस आ जाता है ये उसे काफी के लिए पुछता है सीही उसे अपने अपार्मेंट में भूलवा लेती है सीही के अपार्मेंट में स्कल्प्चर पाप में जो फोटो ली थी ये फोटो देखता है सिही को कहता है कि मेरी girlfriend और मैंने भी यही photo ली थी सिही को लगता है कि यह जीवू ही है वो फिर से उसके हाथों में हाथ लेती है उससे बुछती है कि मेरा हाथ तुमें कैसा लग रहा है कि कहता है कि मुझे वो warm लग रहा है यह answer इसे expected नहीं होता यह हाथ भी fit नहीं हो रहा होता तो उससे घर से बाहर निकाल देती है नेक्स दे जब एक cafe में जाती है तो एक लड़का उसे अप्रोच करता है इससे बाते हैं करने लग जाती है जब एक हाथों में हाथ लेते हैं तो परफेक्ट fit होता है यह अब जब खुश हो जाती है सिही जब इसके अपर्मेंट पर आती है इसे इसके बच्पन की फोटोस दिखती है और इसे पता जल जाता है कि यह जीवू नहीं है यहाँ से भी वह जल्दी जल्दी में निकल पड़ती है नेक्स दे हम देखते हैं सिही को लगता है कि यह जीवू है यह उससे पुश्ती भी है पर यह हाँ के देता है जब इसके बच्पना इंटिमेट हो जाते तो अपना सही का नाम उससे बताता है सिही अब उससे चीट कर वहाँ से निकल पड़ती है सिही फिर से कैफे में आ रहे होती है तब ही वह रस्ता क्रॉस करती है रस्ता क्रॉस करते पर एक गाड़ी के सामने हो आ जाती है एक गाड़ी चलाने वाला उससे बहुत गालिया देता है इसके बाद वह कैफे में बैठती है और इससे रियलाइज होता है कि इसी तरह से तो जीवू कालिया देता था उसे पता चल जाता है कि यही जीवू था यह इसे ढूनने के लिए इसके पीछे भागती है यह ट्रेंस्टेशर पर आ चुका होता है यहाँ भीड होती है तो उसे वो ढूनने भाती है यह फिर जोर जोर से चिलाने लग जाती है जीवू का नाम लेने लग जाती है यह चिलाते चिलाते ही रोती है कि ब्लीज मेरे सामने आ जाओ जीवू से देख लेता है और वहाँ से भागने लग जाता है सीही भी इसके पीछे भागती है जिवे दोनों train station से भार आ जाते है जिव रस्ते से भाग रहा होता है तो उसका accident हो जाता है ये गाड़ी के नीचे आकर मर जाता है जिव अपने आपको guilty समझता था वह सीही ने उसके लिए जो सब किया है ये उसे बहुत ही गलत लगता था उसे punish करने के लिए वह कभी भी उसे मिलना नहीं चाहता था वह कभी भी उसे मिलने पाएगा हमें सीही फिर से डॉक्टर के पास आयो हुई है ये दिखता है वो डॉक्टर से डिमांड करती है कि वो उसे ऐसा बना दे कोई भी उसे recognize नहीं कर पाए ये plastic surgery करकर जब वो बाहर आती है तो उसके हाथ में वो जैसी बनने वाली है इसका photo होता है जैसा movie के first में होता है कि एक लड़की इससे टकरा जाती है ऐसा फिर से यहा होता है अब हम फिर से देखते हैं कि जो लड़की टकरा है थी ये पुरानी वाली सीही थी इसके बाद CD की भीड हमें दिखती है ये movie हमें एक mind band करने वाली ending दे जाती है अगर हम last scene को analyze करें तो हमें CD की भीड़ बार दिखाए जाती है बहुत सारे faces हम देखते है हमने last scene में देखा है कि plastic surgery करने के बाद जो सीही है और पहली वाली सीही ये एक दूसरे सीमिली है ये कैसे हो सकता है इस movie के director यहां represent करते है कि एक cycle बन चुका है इस बड़ी सी city में हर कोई अपनी identity ढूनना चाता है नया वो कुछ बनना चाते है last scene में देखते है कि सीही को अगर face से एक मोका मिला पर जो जैसा हो रहा था वैसा ही वो सब कुछ करेगी हमने आप सेफ हो बहुत insecure है और हमेशा किसी ना किसी चीज से भागती रहती है movie के फस से ही उसे लगता था ये जिवो उसे प्यार नहीं करता पर ऐसा कभी भी नहीं था जिवो उसे बहुत ही प्यार करता था और जिवो उसे कभी भुला नहीं पाया था सीही हमेशा अपने आपको खाती रहती थी और इसलिए उसने गलत कदम उठाये थे उसने plastic surgery करवा ली और उसे लगा था कि सब कुछ अब ठीक हो जाएगा जिवो भी उसके पास आ चुका था फर भी उसे वाइड में सुसोती थी उसे लगता था कि जिवो पुरानी वाली सीही को भी प्यार करता है अपने आपको फिर से वो insecure feel करा थी है उसे सब कुछ मिल गया था फिर भी वो सही से नहीं रह पाई जब लास में जिवो मर जाता है तो फिर से एक नहीं identity वो ले लेती है जो problem था यह सीही के mind में ही हमेशा से था उसकी thought process बहुत ही गलत थी उसी तरह से हमें अपने आपको accept करना चाहिए हम अपने आपको ही अगर superior नहीं समझेंगे तो हमें लगेगा कि लोग भी हमें inferior समझते है यह जो हमारा face से हमारी जो body है यह भावान का दिवावा gift है इसे हमें accept करना चाहिए अगर हमने इसे change भी कर दिया तो हम हमारी thought process को change नहीं कर सकते यह बहुत ही dark movie थी और हमें एक important message देकर जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दिजेगा बहुत सार यह सी movies लेकर आता है तो प्लीज चानल को subscribe पर दिजे और bell notification icon दबाना में मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिए